साबर चुला के जनपत केसली अंतरगत ग्राम पंचाय टड़ा के सरपंच मुकेश सौनी पूर्ब जनपत उपाद्यक्ष ने बताया कि जल आबर्धन योजना के तहट एक करोड़ सरसट लाग धनरासी से कारी योजना स्वीकृत की गई जो पी-एच-ई बिभाग के द्वारा टेंडर प्रिक्रिया पूर्ण कर ठेकेदार के द्वारा कारे प्रगती पर चल रहा है और मेरे द्वारा जब चल रहे पाइपलाइन कारे को देखकर जहां भी वाटर ली के सहित पांच मुख्य बिंदूओं के सधार है तो पी-एच-ई बिभाग के वरिष्ट रदीकारियों को जल्दी निश्चे समय वदी में पूर्ण कारे को कराने के लिए पत्र दिया गया तो ये कितने रासी से स्विक्रित की गई थी और इसमें जो भी जगाए जगाए से लिए के सोशल मेडिया के वद्दम से हम लोगों को जानका इपलाप हुई है इसमें आपको क्या पहले पहले तो आपका बहुत धन्वाद जो आप लोग ये बात उठा रहे हैं ये जला व ये पी एची विवाद दो आरा तेकेदार दो आरा ये कारी कराया जा रहा है इसमें अभी चूकी ठेकेदार का कारी प्रगती पर है और काम चल भी रहा है अभी कहीं कहीं जो लाइन बीक हो गई है मनलब जो जो आंट वांट थे वो खुल रहे है तो उस कारें से थोड़ी परिसानी हो रही है इस संबंद में पीएची भाग में आउगत भी कराया है इस आपको भी और एश्डियो सापको भी तो उनका कहना है कि इसको बहुत जली इसे उजना का शुदार हो जाएगा और लोगों को पानी या थावत मिलने लगेगा जी अभी जो कारियों जाना या विभाग द्वारा पीएची विभाग द्वारा सुझना को चलाया भी जाएगा लगवात कितना समय बहुत लग जाएगा अब ये तो अपन नहीं बता सकते हैं लेकिन अभी कारी चल रहा है अभी बहुत सा कारी अधूरा भी है